जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों मैं हूं कृष्ण और दोस्तों हम लोग आज इस वीडियो में फिर से बात करने वाले हैं कंप्यूटर के महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। दोस्तों कंप्यूटर के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उस सभी का वस्तुनिष्ठ प्रकार का क्वेश्चन मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों ये इस वीडियो सीरीज़ का चौथा पार्ट है। अगर आप मेरे पूरे तीन पार्ट को नहीं देखे हो तो मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे रखा है, वहाँ पर जाके आप उन सभी वीडियो को आसानी से वॉच कर सकते हो। दोस्तों जल्द ही मैं आप इसकी तैयारी और आगे अगले पार्ट के रूप में लाता रहूँगा। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का ये चौथा पार्ट। तो दोस्तों इस वीडियो का पहला क्वेश्चन और इस वीडियो सीरीज़ का इकसठवां नंबर का क्वेश्चन। तो क्वेश्चन देख लेते हैं, कंप्यूटर के संदर्भ में रैम आर ए एम का तात्पर्य है। तो दोस्तों रैम का तात्पर्य क्या होता है, इसका फुल फॉर्म इसमें पूछा गया है। तो इसमें दोस्तों इसका फुल फॉर्म क्या है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जिसे क्या कहा जाता है दोस्तों, ये एक प्रकार का जो है प्राथमिक मेमोरी के रूप से में भी इसे जाना जाता है। दोस्तों ये इसका जो डाटा होता है उसको आप रीनेम और डिलीट या उसको फिर से क्या कर सकते हो, कॉपी करके रख सकते हो। दोस्तों ये क्या है, रैंडम एक्सेस मेमोरी है। और जिसमें क्या हो सकता है, जिसे आप डिलीट नहीं कर सकते, एडिट नहीं कर सकते, वो आपका क्या कहलाता है, आर ओ एम, रोम कहलाता है, जिसे रेड ओनली मेमोरी के नाम से जाना जाता है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं, सीपीयू का विस्तृत रूप है। तो दोस्तों सीपीयू का विस्तृत रूप क्या होता है दोस्तों, आपको पता ही होगा। तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर है। तो दोस्तों इसका बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। आप इसको अच्छे से विस्तृत, अच्छे से संक्षिप्त संक्षिप्त रूप में पढ़िए दोस्तों, उसके बाद ही टिक लगाइएगा, नहीं तो यहाँ पर देखो जैसे दिख रहा है यहाँ पर प्रोसेसिंग भी लिखा है, यहाँ पर प्रोविंस लिखा है। तो आप जल्दीबाजी के चक्कर में आप सी में अगर आप ऐसी टिक लगा दिए एग्जाम में तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो आप ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए और धैर्य रखते हुए आप टिक लगाइए, है ना, क्योंकि नहीं तो मुझे पता है जब इस कारण आप जल्दी जल्दी टिक लगा लोगे तो ये क्या हो जाएगा, मिस्टेक होने की संभावना बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है सी ए डी का तात्पर्य है। तो दोस्तों सी ए डी का जो मुख्य तौर पर जो तात्पर्य है वो क्या है, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन। तो ये क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर होगा, इसका फुल फॉर्म है कंप्यूटर एडेड डिवाइस डिज़ाइन। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है आईबीएम का पूर्ण रूप है। तो दोस्तों आईबीएम जो है मुख्य तौर पर जो कंप्यूटर में होने वाला मेन उसका मशीन होता है, जिसको क्या कहा जाता है, आईबीएम कहा जाता है। तो दोस्तों ये और ये है पूरी कहाँ चलता है, पूरा बिजनेस करने का जो है ये मशीन होता है ना दोस्तों। और वो कौन से लेवल पे कर, काम करता है, आई आई मतलब इंटरनेशनल। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो क्या है, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। तो क्या हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों इसका बी आई ओ एस का विस्तृत रूप क्या हो जाएगा। तो दोस्तों बी आई ओ एस इसका जो विस्तृत रूप है वो है दोस्तों बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम क्या है, इसका विस्तृत रूप है, आप इसे याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये एसएससी 2014 में पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित उत्पादों में कौन सा उत्पाद पेंटियम ब्रांड के नाम से बेचा जाता है। तो दोस्तों ऐसा कौन सा चीज़ है जिसको पेंटियम ब्रांड के नाम से बेचा जाता है? तो वह है दोस्तों माइक्रो प्रोसेसर। जो इंटेल का माइक्रो प्रोसेसर देखे हो दोस्तों, वो क्या होता है, वही पेंटियम जो होता है वो ब्रांड से बेचा जाता है। और इसको किसको निर्माण करता है? इसको जो है इंटेल कंपनी निर्माता है, है ना दोस्तों। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है डब्ल्यू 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 के आविष्कारक और प्रवर्तक कौन है? तो डब्ल्यू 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 के आविष्कारक एवं प्रवर्तक आपको पता ही होगा, तो वो कौन है दोस्तों? वो है टिम बर्नर्स ली। तो इसका मैं सबसे पहला वीडियो में भी पूरा डिटेल आपको बताया हुआ था। ये भी क्वेश्चन दोस्तों यूपीपीएससी में और आईएएस मतलब यूपीएससी में इसको पूछा जा चुका है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है याहू, गूगल और एवं एमएसएन ये क्या है? तो दोस्तों ये जनरली तौर पर याहू, गूगल एवं एमएसएन जो है दोस्तों ये सब क्या है, एक प्रकार का इंटरनेट साइट है। यहीं से क्या करते हो आप, सर्च करते हो। ठीक है दोस्तों, अगर केवल पूछा जाता तो क्या है, गूगल क्या है, तो वो अगर पूछा जाता तो क्या आप बताते आप उसे एक प्रकार का सर्च इंजन है, ऐसा इसमें ऑप्शन में नहीं दिया है। अगर वो रहता तो वो वही, वही क्या हो जाता, आंसर हो जाता, लेकिन इसमें इंटरनेट साइट क्या हो जाएगा, सही आएगा। तो इसमें ये भी क्वेश्चन जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कंप्यूटर शब्दकोश में सीडी अक्षरों का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो, तो कंप्यूटर में जो होता है दोस्तों शब्दकोश, उसमें सीडी अक्षरों का जो जनरली तौर पर जो उपयोग किया जाता है वो किया जाता है कॉम्पैक्ट डिस्क के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों पहले के जो सीडी प्लेयर आते थे उसमें जो कैसेट लगता था, जो गोल था, है ना दोस्तों, गोल, तो उसमें क्या चलता था, मूवीज़, उसमें को, उसमें मूवी देखने के लिए क्या करते थे, उसमें जो है जनरली तौर पर पिक्चर का सीडी इसी में ही आता था। लेकिन वो अब क्या है, पूरी तरह से इसका स्थान जो ले चुका है वो कौन ले चुका है, वो ले चुका है डीवीडी। ठीक है दोस्तों, डिजिटल वीडियो डिवाइस है ना, डिस्क। ठीक है दोस्तों, तो इसका क्या है, फुल फॉर्म है। सीडी का फुल फॉर्म क्या है, कॉम्पैक्ट डिस्क के नाम से इसे जाना जाता है। और इसकी जो क्षमता होती है दोस्तों 750 एमबी का होता है। तो ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि कॉम्पैक्ट डिस्क का डिवाइस जो है स्टोरेज क्षमता कितनी होती है, तो वो कितना होता है, सीडी जो है 750 होता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सा एक कंप्यूटर की भाषा नहीं है? तो दोस्तों इसमें कौन सी एक जो है कंप्यूटर की भाषा नहीं है, तो वो है दोस्तों आपका फर्स्ट, ये जो है कंप्यूटर की भाषा जो है ये नहीं है। बेसिक, सी और दोस्तों इसका एडवांस जनरेशन क्या है, सी प्लस प्लस है। उसी तरह फोरट्रैन ये भी क्या है, एक प्रकार का कंप्यूटर भाषा है। उसी तरह आप अगर इसमें जावा दिया रहता तो जावा भी क्या है, एक कंप्यूटर लैंग्वेज है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है निम्नलिखित में से कौन सी सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है? प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है। तो दोस्तों साइबर स्पेस, अपलोड, प्रकाश भंडारण या मॉडेम। तो इसका जो सही आंसर है वो दोस्तों है प्रकाश भंडारण। ये क्या है, इसका आ, सूचना प्रौद्योगिकी शब्दावली नहीं है। तो इसका क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है विश्व का सबसे तेज कंप्यूटर है। तो विश्व का मतलब पूरे वर्ल्ड का सबसे फास्टेस्ट जो कंप्यूटर है वो कौन सा है? तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है आपका टी थ्री ए। तो ये क्या हो जाएगा? टी थ्री ए क्या हो जाएगा? सही आंसर होगा। अगर दोस्तों ये विश्व में पूछा, अगर पूछा जाता इंडिया में, मतलब भारत का सबसे तेज पर कंप्यूटर कौन सा है वो बोला जाता तो आप बताते परम दस हज़ार। ठीक है दोस्तों, परम दस हज़ार क्या है? भारत का सबसे फास्टेस्ट कंप्यूटर के नाम से इसे जाना जाता है परम दस हज़ार को। अगर वर्ल्ड में बात करें तो टी थ्री ए। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है अनुपम क्या है? तो अनुपम आप नाम सुनी होगे, तो अनुपम एक क्या है? एक प्रकार का सुपर कंप्यूटर ही है, है ना दोस्तों। अनुपम क्या है? एक सुपर कंप्यूटर है, तो आप इसे याद रखिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है भारत में विकसित परम सुपर कंप्यूटर का विकास किस संस्था ने किया है? तो दोस्तों जो परम सुपर कंप्यूटर है, जो भारत का पहला सुपर कंप्यूटर के नाम से जाना जाता है, इसका जो निर्माण किया गया है वो कहाँ हुआ है दोस्तों? भारत में ही हुआ है। तो लेकिन भारत की कौन सा संस्था द्वारा इसका निर्माण किया गया है? वो किया गया है सी डी एस सी पुणे द्वारा ये क्या किया गया है? इसका निर्माण किया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कंप्यूटर डेटा की सबसे छोटी इकाई क्या होता है? तो दोस्तों सबसे कंप्यूटर डेटा जो होता है उसकी सबसे छोटी इकाई जो माना जाता है ना दोस्तों, वो माना जाता है आपका बिट को माना जाता है। कितने, किसको माना जाता है? बिट को माना जाता है। ठीक है दोस्तों, तो और ये कितना जो होता है वो कितने बिट के बराबर होता है दोस्तों? जो होता है जो बाइट है ना, इस बिट से क्या होता है छोटा बिट है ना दोस्तों, बिट और को, बिट को किससे नापा जाता है? एक और ज़ीरो से मापा जाता है। और एक और ज़ीरो अगर मिल के कितना डिजिट बना लेते हैं दोस्तों? आठ अंक का कोई बना लेते हैं, आठ बिट बन जाता है, तो वही कितने के बराबर हो जाता है? एक बाइट के बराबर हो जाता है। और दोस्तों यही एक बाइट जो है अगर एक हज़ार चौबीस के बराबर हो जाएगा तो वो क्या हो जाएगा? एक केबी के बराबर, एक किलो बाइट के बराबर हो जाएगा। तो दोस्तों ये इस तरह क्या होता है, इसका डेटा मतलब मेमोरी जो क्षमता होती है इसी को ही मापा जाता है। मतलब डेटा की सबसे छोटी इकाई क्या है दोस्तों? बिट है। तो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन बेल जो है उसे भी ऑन कर लें, है ना दोस्तों, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। अगला प्रश्न देख लेते हैं, माइकल एंजेलो वायरस है। तो दोस्तों ये एक प्रकार का क्या है? वायरस है। और ये वायरस कैसा है दोस्तों? कैंसर का उत्तरदायी वायरस है, या कैंसर से बचाव करने वाला वायरस है, या चूहों में फैलने वाला वायरस है, या एक कंप्यूटर वायरस है। तो दोस्तों कंप्यूटर के बारे में पढ़ रहे हैं तो क्या हो जाएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? कंप्यूटर वायरस है, है ना दोस्तों। तो आप कंफ्यूज मत होइएगा कि क्योंकि Syllabus जो मैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप ये क्वेश्चन जो है आप कंफ्यूज क्रिएट कर ही देगा, क्योंकि दोस्तों हम लोग लगातार कंप्यूटर के बारे में पढ़ रहे हैं तो आप आसानी से इसे बता दोगे, लेकिन वहाँ पास एग्जाम हॉल में ये आपको कंफ्यूज क्रिएट कर देगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, सारे कंप्यूटर में लागू होता है। तो सारे कंप्यूटर में क्या चीज़ जो लागू होता है? बेसिक भाषा, कोबोल भाषा, मशीनी भाषा या फोरट्रान भाषा।
तो दोस्तों इसका सही आंसर क्या है? मशीनी भाषा सभी कंप्यूटर में लागू होता है। और मशीनी भाषा कौन सी भाषा होती है? वन और ज़ीरो का जो फॉर्मेट होता है वही क्या कहलाता है? मशीनी भाषा होता है, जिसे आम इंसान जो है नहीं पढ़ सकता, उसको डिकोडिट करके ही हम आसानी से पढ़ पाते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है एप्पल क्या है? तो दोस्तों एप्पल जनरली तौर पर आप सुने होंगे, बहुत सारे डिवाइसेस उसका नाम सुने होंगे, क्योंकि ये बहुत ही ब्रांडेड और महंगी जो है कंपनी है ना दोस्तों। तो इसका जो सही आंसर है एप्पल क्या है? एप्पल जो है जन ये चौथी पीढ़ी का एक महत्वपूर्ण कंप्यूटर है, एक क्या है फास्टेस्ट कंप्यूटर है, ये भी क्या है एप्पल है। ठीक है दोस्तों, अगर इसमें कंपनी पूछा जाता तो कंपनी क्या रहता, इसका सही आंसर रहता। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों इसका, ऐसी युक्ति जो आंकड़ों को आवेगों में परिवर्तित करती है तथा उन्हें टर्मिनल से कंप्यूटर की ओर, कंप्यूटर से टर्मिनल को टेलीफोन लाइन में प्रेषित करती है, वह क्या है? तो दोस्तों इस तरह की जो प्रश्न है काफ़ी लंबा है और देखो इस क्वेश्चन भी आसान है, आप आसानी से समझ सकते हो। आंकड़ों के जो आवेग है उसको क्या कर रहा है, वो परिवर्तित कर रहा है, किसमें से किसमें कर रहा है, टर्मिनल से कंप्यूटर में कर रहा है और कंप्यूटर से टर्मिनल में कर रहा है, और किसका कर रहा है, टेलीफोन लाइन पर प्रेषित संप्रेषित करने के लिए। तो ऐसा कौन सा चीज़ है जो क्या कर रहा है, पूरी तरह से मॉडुलेट कर रहा है, है ना दोस्तों। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, माइक्रो कंप्यूटर। ठीक है, जिसमें क्या होता है पूरी तरह से मॉड्यूलेट करते हुए वो संप्रेषित करता है टेलीफोन जितने भी माध्यम होते हैं उसमें। तो दोस्तों इस तरह क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, माइक्रो कंप्यूटर। अगला प्रश्न देख लेते हैं और इस वीडियो का अंतिम अंतिम क्वेश्चन देख लेते हैं ना दोस्तों। कौन सा मस्तिष्क की कार्य प्रणाली की नकल करने वाला सबसे तेज गति वाला कंप्यूटर? तो नीचे चार ऑप्शन दिया गया है, सुपर कंप्यूटर, क्वांटम कंप्यूटर, परम दस हज़ार या आईबीएम चिप। तो कंप्यूटर की तरह न, जो मस्तिष्क, मानव मस्तिष्क की तरह जो है नकल करने वाला सबसे तेज कंप्यूटर जो है वो है दोस्तों आपका क्वांटम कंप्यूटर है। तो इस तरह क्या हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन जो है पूरी तरह से सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों जितने भी बीस क्वेश्चन जो मैंने बताया सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कभी ना कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो दोस्तों अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आता है उसे भी ऑन कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच करते रहोगे बिना किसी रुकावट के। उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। तो दोस्तों और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने whatsaap ग्रुप में, Facebook ग्रुप में, इंस्टाग्राम में, स्टडी मटेरियल ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें ताकि इस वीडियो का फ़ायदा भी उन लोगों को मिल सके जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखें इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, all the best, जय हिंद।